हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं ट्रेडिंग लैब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Keltner channel की। और Keltner channel, जैसा कि आपको पता है कि चैनल ट्रेडिंग एक बहुत इफेक्टिव कॉन्सेप्ट होता है। intraday trading ले लें या स्विंग ट्रेडिंग ले लें, कोई भी फॉर्म ऑफ ट्रेडिंग लें, तो चैनल ट्रेडिंग एक बहुत अच्छा होता है, जिसमें आपने बॉलिंजर बैंड्स पढ़ा होगा, ATR बैंड्स पढ़ा होगा। ऐसी दोस्तों Keltner channel बहुत एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। इससे पहले हमने डॉन्चियन चैनल पे भी आपको कुछ बताया था, लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसमें हम Keltner channel को स्टडी करेंगे और Keltner channel के बेसिस पे आप कैसे एक intraday trading की स्ट्रैटेजी बना सकते हैं और उसको हम बैक टेस्ट करेंगे और प्रॉपर बाइंग के रूल्स को फॉलो करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं Keltner channel होता क्या है। इसके लिए हम आ गए हैं यहाँ पे चार्ट पे और आपको जाना है स्टडीज़ में और स्टडीज़ में टाइप करना है केल्टनर। केल्टनर टाइप करते ही आपका Keltner channel आ जाता है दोस्तों। Keltner channel कुछ ऐसा होता है, बॉलिंजर बैंड के तरह होता है। ये ATR बेस्ड होता है दोस्तों, बॉलिंजर बैंड ATR बेस्ड नहीं होता। ATR क्या होता है? Average true range. अगर आप स्टडीज में जाएंगे तो आपको ATR मिल जाएगा। एटी देखिए यहाँ पे लिखेंगे एवरेज ट्रू रेंज, तो आपके पास ये एक एवरेज ट्रू रेंज एक आ जाएगा। एवरेज ट्रू रेंज क्या होती है दोस्तों? देखिए, हर टाइम फ्रेम में जो आपकी volatility को मेजर करता है दोस्तों वो एवरेज ट्रू रेंज होती है। ये 10 मिनट के टाइम फ्रेम में volatility आपको बता रहा है कि ये स्टॉक पाँच रुपये जो है इसकी volatility है 10 मिनट के टाइम फ्रेम में। ऐसी अगर आप हायर जाएंगे तो आपको डेली चार्ट की volatility भी देखने को मिल जाएगी कि एक दिन में ये कितना वॉलेटाइल हो सकता है, कितनी फ्लक्चुएशन दे सकता है, उस volatility उसका मेजर होती है। तो यहाँ पे ATR पे बेस्ड ये एक इंडिकेटर होता है Keltner channel जो होता है दोस्तों। और इसको हम जैसा मैंने आपको प्लॉट करके दिखाया, प्लॉट करते हैं। उसके बाद हम trend की डायरेक्शन यानी किस तरफ का trend चल रहा है किसी भी सिक्योरिटी में, किसी भी पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में, वो ये <clears throat> आपको बताता है। हर टाइम फ्रेम में जैसे आप स्विचिंग करते जाएंगे तो एक Keltner channel अपने आप को एडजस्ट करता जाएगा ATR के बेसिस पे। ATR मैंने आपको बताया एवरेज ट्रू रेंज होता है जो volatility का मेजर होता है। तो यहाँ पे दोस्तों काफ़ी सारी स्ट्रेटेजीज होती हैं, जैसे कि ये अगर चैनल के टॉप को ब्रेक करता है ऊपर की तरफ क्लोजिंग प्राइस तो तो भी ट्रेड किया जाता है। चैनल के इसके बॉटम को अगर आप इसकी सेटिंग्स देखेंगे तो यहाँ पे केल्टनर का टॉप होता है, ये टॉप लाइन होती है, केल्टनर का मीडियन होता है, ये मीडियन लाइन होती है, और केल्टनर का दोस्तों यहाँ पे बॉटम होता है, तो ये बॉटम लाइन होती है। तो काफ़ी सारी स्ट्रेटेजीज होती हैं, जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे केल्टनर के बॉटम बॉटम यानी बिलो चैनल यानी बॉटम वाले चैनल को अगर ये नीचे की तरफ क्लोज देता है तो यहाँ पे हम जो है इसको आ, सेल का सिग्नल समझते हैं। ऐसे ही दोस्तों अगर ये ऊपर की तरफ ऊपर की तरफ ये रेड वाली जो ऊपर की तरफ टॉप चैनल है, अगर ये टॉप वाले चैनल के ऊपर एक ग्रीन कैंडल से क्लोजिंग देता है, टेन मिनट टाइम फ्रेम ले लें आप, फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम जो भी लेंगे वो आपकी अपनी जो है ना अपनी आपके अपने ट्रेडिंग स्टाइल के ऊपर है। लेकिन अगर ये ऊपर देता है तो यहाँ पे ये टॉप चैनल वाली ट्रेडिंग हो जाती है। तो और अगर ये देखिए यहाँ पे और वो क्या सिग्नल करता है आपको, कंटिन्यूएशन का सिग्नल करता है। और दूसरी स्ट्रैटेजी दो होती है दोस्तों, वो Median क्रॉसओवर स्ट्रैटेजी होती है। ये Median क्रॉसओवर क्या होती है, तो देखिए यहाँ पे जो ब्लू लाइन है, ब्लू लाइन Median लाइन होती है और मीडियन वाली लाइन को जो क्रॉसओवर करता है जब ये, तो ये देखिए यहाँ पे क्रॉसओवर किया इसने मीडियन वाली लाइन को, आ, ये वाली ग्रीन चैनल ग्रीन कैंडल से क्रॉसओवर किया, तो हम यहाँ बाय की पोजीशन इस सिक्योरिटी में बना लेते हैं। उसके बाद ये यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स पे रुकता है और तो ये कंटिन्यूएशन सिग्नल करता है। लेकिन जो हमारा मेन मोटिव होता है इसमें मीडियन के क्रॉसओवर का, तो मीडियन पे ये क्लोजिंग पे कैंडल मिलनी चाहिए हमें। तो यहाँ पे अगर आप महिंद्रा एंड महिंद्रा के चार्ट पे देखेंगे तो आपको ये वाली कैंडल देखेंगे आप, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाली कैंडल पे आपको यहाँ पे बाय का ट्रेड मिला। तो ये आ, इसके ऊपर हम एक स्ट्रैटेजी बनाएंगे कि ये इस स्ट्रैटेजी को क्रिएट करेंगे, बैक टेस्ट करेंगे और डिप्लॉय करेंगे कि जब भी ये Median लाइन को क्रॉस करता है किस टाइम फ्रेम में, टेन मिनट के टाइम फ्रेम में, तो हम यहाँ पे बाय की कंडीशन बनाएंगे। स्टॉप लॉस क्या रहेगा, टारगेट प्रॉफिट क्या रहेगा और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या रहेगा, एग्जिट की कंडीशंस क्या रहेंगी, सारी कंडीशंस हम यहाँ जाके बनाएंगे। तो दोस्तों इस स्ट्रैटेजी को हम बनाएंगे streak के ऊपर, और streak के ऊपर हमने आपसे पहले भी बहुत एक्सक्लूसिव वीडियोस आपसे शेयर किए हैं जो कि निफ्टी पे, बैंक निफ्टी पे, Nifty options, bank Nifty options, intraday में कैसे आप कर सकते हैं, ऑप्शन सेलिंग के ऊपर भी ऑप्शन सेलिंग की स्ट्रेटेजीज भी बहुत अच्छी शेयर की हैं, आप चैनल पे जाके देख सकते हैं, नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पे streak के ऊपर आपको लॉगिन करना होता है, तो आपके पास यहाँ पे चार ऑप्शन रहते हैं। आप अपने काइट के अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं, अपस्टॉक के अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं, एंजल वन के अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं और फाइव पैसा के अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे अपने काइट के अकाउंट से लॉगिन कर लिया है और काइट से के अकाउंट से लॉगिन करने के बाद मैं आ गया हूँ स्ट्रैटेजीज के सेक्शन पे। तो यहाँ पे हम स्ट्रैटेजी बनाएंगे और इसका जो नाम देंगे वो दोस्तों देंगे Keltner channel बुलिश strategy. तो ये हम बुलिश स्ट्रैटेजी पे वर्क करेंगे और इसको ये इंट्राडे की स्ट्रैटेजी होगी। और कोई भी स्ट्रैटेजी क्रिएट करने से पहले हमें कुछ ना कुछ स्टॉक्स यहाँ पे दोस्तों ऐड करने पड़ते हैं और यहाँ पे हमें ये ध्यान में रखना पड़ता है दोस्तों कि कोई भी जो भी स्टॉक हम ऐड कर रहे हैं वो स्टॉक जो है एटलीस्ट निफ्टी 50 में हो और उसके अंदर वॉल्यूम्स काफ़ी अच्छी हो। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने हीरो मोटोकॉर्प ऐड किया है, आईटीसी ऐड किया है और महिंद्रा एंड महिंद्रा ऐड किया है और नेस्ले भी ऐड कर लेंगे। अच्छे अच्छे स्टॉक ऐड करेंगे क्योंकि जिसमें वॉल्यूम्स नहीं होंगी वो स्टॉक हमारे मतलब के नहीं है। और नेस्ले ऐड किया है और रिलायंस ऐड किया है। तो जिनमें ट्रेडिंग एक्टिविटी अच्छी होती है, वॉल्यूम्स अच्छी होती है, निफ्टी 50 में है, तो उनमें मैनिपुलेशन बहुत कम होती है। तो ऐसे स्टॉक्स हम ऐड कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ चार्ट टाइप आप कैंडल स्टिक रहने देंगे और यहाँ पे कैंडल का इंटरवल 10 मिनट्स का कर देंगे हम और होल्डिंग टाइप यहाँ एम आई एस रहने देंगे। मैक्स एलोकेशन यहाँ हम 50,000 कर देंगे कि जो भी जो एलोकेशन होगा वो 50,000 रुपीज़ का होगा एक स्टॉक में और इसको कैपिटल बेस्ड कर देंगे। इसके ऊपर भी हमने एक्सक्लूसिव वीडियो आपको दे रखा है। पोजीशन साइजिंग बैकबोन होती है किसी भी स्ट्रैटेजी की, तो पोजीशन साइजिंग आप ज़रूर करिए और उस वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को देख के पोजीशन साइजिंग भी समझ लीजिए। आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे कैपिटल बेस सेलेक्ट करने के बाद हम कर देंगे नेक्स्ट और नेक्स्ट जाने के बाद हमें देनी होती है दोस्तों एंट्री की कंडीशन कि कब हमारे एंट्री का ट्रिगर मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि क्लोजिंग प्राइस, जब क्लोजिंग प्राइस ये कैंडल जो है 10 मिनट के टाइम फ्रेम में मीडियन लाइन को क्रॉस कर जाती है, तो यहाँ पे मैंने दिया क्लोजिंग प्राइस और क्रॉसेज अबव। जब भी क्लोजिंग प्राइस हमारा क्रॉसेज अबव होगा किससे, Keltner channel, Keltner channel के यहाँ पे बाय डिफॉल्ट जो सेटिंग्स हैं वो रहने देंगे, पीरियड 50 का रहने देंगे और इसको मीडियन करना है कि जब भी वो क्रॉस करता है मीडियन को। एक्सपोनेंशियल यहाँ पे रखेंगे जो भी बाय डिफॉल्ट है एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, और शिफ्ट 5 का और ऑफसेट 0 का, और इसको डन कर देंगे। तो ये हमारी दोस्तों एंट्री की कंडीशन हो गई। एंट्री टाइम बाय डिफॉल्ट जो है वो हम रहने देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आ जाएंगे, स्टॉप लॉस देना है हमें, टेक प्रॉफिट देना है। तो स्टॉप लॉस हम छोटा रखेंगे इसमें और स्टॉप लॉस हमने रखा है 0.8% का। और उसके बाद दोस्तों हमें देना है टेक प्रॉफिट, टेक प्रॉफिट देंगे 3% का और trailing stop loss, trailing stop loss भी हम <clears throat> जो है 0.8% का दे देंगे। उसके बाद एक और कंडीशन हम देंगे एंट्री की कि या तो हमारा ट्रेड इन तीन कंडीशन में एग्जिट हो जाए, नहीं तो हमारा जो ट्रेड है वो सवा तीन बजे एग्जिट हो जाए। तो यहाँ पे कैंडल टाइम एक फंक्शन होता है, कैंडल टाइम में आर ऑफ कैंडल हमें लेना है और इसको आ, जो है hour of candle equal to हो जाए जब कौन सा नंबर 15। 15 क्यों दोस्तों, क्योंकि 3 को जो है 24 आवर फॉर्मेट में 15 कहा जाता है। तो 3 बजे जो है 3 बजे, और यहाँ पे एक और कंडीशन देंगे कि तीन बजकर पंद्रह मिनट पे, तो फिर से हम कैंडल टाइम देंगे और कैंडल टाइम के अंदर ये मिनट ऑफ कैंडल जो सिलेक्टेड है यही रहने देंगे। ये बताएगा आपको कि किस मिनट में, तो यहाँ पे हम दे देते हैं इक्वल टू वापस से, और इक्वल टू देने के बाद हमें यहाँ पे देना है दोस्तों नंबर फिर से, और फिफ्थ यहाँ पे देंगे फाइव, तो यहाँ पे हमारा ट्रेड जो है ये एग्जिट हो जाएगा तीन बजकर पाँच मिनट पे। तो ये हमारी एग्जिट की कंडीशन हो गई और यहाँ पे हम इसको नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद आप रिव्यू कर सकते हैं सारी कंडीशंस को, बैक टेस्टिंग का पीरियड आपके सामने आ जाएगा, सब कुछ आ जाएगा और हम यहाँ क्लिक कर देंगे सेव एंड बैक टेस्ट को। तो दोस्तों यहाँ पे बैक टेस्टेड रिजल्ट्स मेरे पास आ गए हैं और आईसीआईसीआई प्रूली में देखेंगे तो आप 13.2% का प्रॉफिट आ रहा है, हीरो मोटोकॉर्प में 6.78% का प्रॉफिट है, आईटीसी में देखेंगे तो 5.2% का प्रॉफिट है, एमएनएम में देखेंगे तो आप 5.66% का, नेस्ले में 12% का और रिलायंस में 9.4% का। तो ये दोस्तों अगर आप इसका इसका और डिटेल में देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे सिग्नल्स भी ट्रैक कर सकते हैं, कब कब आपको सिग्नल मिल रहे हैं। चार्ट पे जाके देखना चाहते हैं तो चार्ट पे भी आप यहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं कब कब सिग्नल्स मिले हैं। और जो एक ट्रेल बन जाती है आपकी ट्रेडिंग लॉग की, वो ट्रेडिंग लॉग की ट्रेल में भी आप जाके ये चेक कर सकते हैं। अगर आप सेटिस्फाइड हैं इससे तो आप इसको सारे स्टॉक्स को यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं और आप डिप्लॉय कर सकते हैं। और डिप्लॉय में आपके पास ये डिप्लॉय करने के लिए सारे स्टॉक सेलेक्ट होके आ जाते हैं। डिप्लॉयमेंट के आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं, एक तो पेपर ट्रेड का होता है। पेपर ट्रेड में आपकी वर्चुअल मनी इन्वॉल्व होता है, जिस भी अकाउंट से आपने लॉगिन किया है आपका वो पैसा नहीं लगता, आप वर्चुअल पैसा यानी आपका जो वर्चुअल मनी है वो इन्वॉल्व होता है, रियल मनी आपका सेफ रहता है। लेकिन जब आप इसको लाइव ट्रेड में डिप्लॉय करेंगे तो आपका जो रियल मनी है वो डिडक्ट होता रहेगा जैसे जैसे आप उसको ट्रेडिंग के डिसीजंस लेते रहेंगे। यहाँ पे और स्ट्रेटेजी साइकिल वन रहने देंगे, होल्डिंग टाइप MIS रखेंगे। स्ट्रेटेजी को आप कितने दिन के लिए लाइव करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, यहाँ पे आप वन वीक कर देंगे और यहाँ पे वैरायटी रेगुलर रहने देंगे। पोजीशन साइजिंग टाइप आपका यह दिखा रहा है कैपिटल बेस्ड है जो आपने सेलेक्ट किया था, ऑर्डर टाइप आपका मार्केट है। सारी कंडीशंस को आपको यहाँ एक्सेप्ट करना पड़ता है चेकबॉक्स के थ्रू और यहाँ पे लाइव ट्रेड पे क्लिक करना पड़ता है। तो जैसे ही आप लाइव ट्रेड पे क्लिक करते हैं तो आपकी स्ट्रेटेजी डिप्लॉयड हो जाती है और यहाँ पे आप सी डिप्लॉयड स्ट्रेटेजी के थ्रू जाके देख सकते हैं कि आपकी जो स्ट्रेटेजी कौन सी डिप्लॉयड है और वेटिंग स्टेट में है। दोस्तों वेटिंग स्टेट का मतलब है अब ये वेट कर रही है जब भी मार्केट ओपन होगी और किसी भी स्टॉक में अगर जो एंट्री कंडीशन मीट होगी हमारी आ, ये वाली कंडीशन जो टेन मिनट के टाइम फ्रेम में केल्टनर के मीडियन को क्रॉस करता है कोई, तो यहाँ पे आपको ये एक मैसेज आएगा दोस्तों। वो मैसेज अगर आप ओके करते हैं तो आपको आपका ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाएगा। आप अपने मोबाइल में भी मैसेज ले सकते हैं streak की वी फोर ऐप जो है डाउनलोड करके, और आप कहीं भी हों, मीटिंग में हों, कहीं पे ट्रैवल कर रहे हो तो आप अपने ट्रेडिंग डिसीजन ले सकते हैं, पॉपअप आपके मोबाइल में आ जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने देखा Keltner channel के बेसिस पे कैसे कैसे आप बहुत सारी स्ट्रैटेजीज हैं जो हमने आप जो हमने आपको दिखाई कि Keltner channel के टॉप और बॉटम को ब्रेक पे भी ट्रेड लिया जाता है, मीडियन को, और मीडियन पे हमने आपको एक स्ट्रैटेजी क्रिएट करके दिखाई, उसको बैक टेस्ट किया, डिप्लॉय किया। तो वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हो, ट्विटर, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, अपने फ्रेंड्स में, ग्रुप्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उन तक भी ये नॉलेज जो है फ्री ऑफ कॉस्ट पहुंचे और हमें भी मोटिवेशन मिले, हम अच्छे से अच्छी चीज़ें आपसे आगे भी शेयर करें। Thank you दोस्तों।